तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बॉश के इस 14-play setting dishwasher के बारे में तो जब एक customer first time अपनी family के लिए एक dishwasher purchase करता है और जब company का service engineer उसके घर पे उसको stall करने के लिए आता है तो जो question and answering customer और उस service engineer के बीच में होती है आज हम कोशिस करेंगे उन सभी question का answer अपने इस वीडियो के थुरूप पूर्य करने की और आज मेरे साथ BSH के expert engineer है जो इस वीडियो में help करेंगे कि कैसे हम इस dishwasher को use करते हैं और क्या इसके अंदर हमें features, functions और कैसे हम इसके अंदर सारे utensils वगरवगर load करते हैं तो यह सब चीजे आज हम discuss करेंगे अपने इस वीडियो में तो वीडियो को लास तक देखेगा चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को तो जैसे कि मैंने का यह बॉश का 14 प्लेस सेटिंग डिश्वाशर है 14 प्लेस का मतलब होता है कि जो 14% मील कंजियूम करते हुए जितने उटेंसिल्स वो यूज कर रहे हैं आप इस डिश्वाशर के अंदर उन सभी उटेंसिल्स को एक बारी में वाश कर सकते हैं तो जब इस डिश्वाशर के डोर को हम लोग ओपन करते हैं तो सबसे बॉटम साइट में आपको इसका बॉटम बास्केट मिलता है यह इसका बॉटम बास्केट है जिसके अंदर हम अपने हैविली स्वाइल डिसी मतलब जो हमारे बड़े गंदे बरतन होते हैं उन बरतनों के उपर रखके उनको प्रॉपर तारीक से वाश कर सकते हैं टो यह इसक्छी के आपको इंटिरियर मिलता है इसप्षमा के अंदर तो जब खीउनको परता है कि एक कस्टमर कीशन होता है के सब्सक्तर के लिए हम लोग इसा इस डिस्टसर नंदर कितने बरतन भावच कर सकते हैं इस में जरूरी है कि हम एक मता सके क्योंकि क्या होता है जादा ब्रतन उसक्टर यूज करते हैं तो उसकी कंटिडी कम ओगा जाती है अगर हम चोटे बर्तन यूज करते तो उसमें जादा जोते हैं एक हम कह सकते हैं कि 40 से 50 बर्तन एक बार में वाश कर सकते हैं जिसमें हमारे जिसे 1 스on होता है knife होता है बड़ा हमारा बाउल है और plates हैं ये सारी चीज़े हमें एक साथ यूज कर सकते हैं तो बन जाएब वारी ही स्पून होता है। नंबर आफ काउंट्स आप एग्जक्ट नहीं बता सकते हैं मतला 50 से 60 बरतन आप इसके अंदर एजली रखके बॉश कर सकते हैं क्योंकि वो एक स्पून को भी एक युटेंसिल में काउंट करता है तो नेक्ट हम बात करते हैं कि कस्टमर पूछता है कि इसमें हम लोग युट स्पूरiałem युटेंसिल तो में हम युटेंसिल थे मिन रखके से ले कोई ज़ैसे बरतन पर करते आप कोई भी बरतन आप युटेंसिल कहीं पर रख सकते है यह उते प्लेट का फिल तो पर एक बटकैने यह जगनालिस्ट वाध में धनला है अगर आपके पस घंगा लाग mover मतलब इसमें ऐसा कुछ कंसर नहीं है कि आपने जहां पर इसके स्वकेट बने आपने वहीं पर उटेंसिस को फ्लेस करने मतलब जैसे आपके पास जगह आपके पास मिलती इंदर आप उसको उस तरीके से प्लेस कर सकते हैं और ऐसा भी तो होता ना जब कुछ टाइम तक डिस्फॉसर को यूज कर लेता है तो कस्टमर को भी एक आइडिया हो जाता है कि कैसे हमें डिस्फॉसर के अंदर उटेंस को प्लेस करना है जैसे आप यूज करते रहेंगे आपको पता लगता रहेगा कि यह वरतन हमने लास्ट टाइम इधर लगाया था इसकी प्लेस्मेंट इधर जाद अची है तो हम इधर लगा सकते हैं क्योंकि हो सकता है वह चोटा बरतन हो यह बड़ा है वह उसकी जंगा पर सईसे फिट नहीं अब जैसे हम पास फोल्ड पास वॉल्ड हो जाता है अगर आपके पास बड़े बौलव अगर हैं वह भी हम इसमें यूज कर सते हैं तो इदर से हम इसको फोल्ड कर देते हैं इस साइट से मतलब अगर प्लेट समारे पास ज़ाधन नहीं तो इसके पीछे बाले रेक्स को फ यह सारे यूटेंसिस हम इसके उपर प्लेस कर सकते हैं यह देखे यह फोल्ड हो गया अब यह क्या है कि यह बड़े बर्तुना के लिए जैसे हमाद पास एक कूपकर है जो भी भर्तन हम इसमें रखेंगे वो नीचे की तरफ दद रखेंगे यह अगर जब हम इसको यूज करते हैं तो यह क्लीन के लिए यहाँ पर इसके और यह नहीं होताओ आंसे रिख ड़ देंगे तो श्रिफ यह बर्तन का अप्लड नहीं हाएंगा तो एक के उपर एक नहीं रखेंगे.. हम साइड में इसको रखेंगे.. अब हमाल पास एक बढ़ी कडस.. देखीए इतना ना कड़ाई है.. खूंसे रख सकते है.. य Holzsya साइड आप्या हो इसे साइड पर रख सकते है.. य ऐसे रख सकते है.. जंगा बनाते रखना बढ़ेगा आपको इसको ऐसे आज़ेगा मतलब कहने का मतलब यह है कि एक बरतन के उपर दूसर बरतन को हमें ओवरलैप नहीं करना है मतलब जो बरतन का जो फेस होना चाहिए वो नीचे की साइड होना चाहिए अभी हमने इसमें रख दिया अब इसे हम चेक कर सकते हैं जब भी आप इसको अंदर की तरफ करेंगे इस प्रयाम से इसको हम ऐसे मूव करेंगे और इसको अंदर करेंगे इससे यह रहता है आपको पता लग जाएगा कोई भी आपका यूटेंस बास्किट के नीचे नहीं जा रहा है अगर वो नीचे चला गया और ब्लॉक कर दिया तो आपकी क्लीनिंग प्रोपर नहीं होगी साइक्ली कंप्लीट हो जाएगी लेकिन क्लीनिंग नहीं होगी तो फिर आपको लगेगा कि डिश्वस्टनल प्रॉबलम है यह चीज होती है आप जब लोड करते है वह आपको चेक करना पड़ता है तो मतलब य हम इसके मीडिल वाले बसकेक में कुछ समॉल या मिक्स्टेंसिस को हम लोग करकी कैसे हम लोग में लग Peninsula कर सकते हैं यह सब कप लगा रहे हैं तो जरूर यह इस कप को हम यहां पर भी लगा सकते हैं इस साइड में भी लगा सकते हैं यहां पर भी लगा सकते हैं तो बहुत जंगा है जैसे यूटेंसिस आपके फिट बैठते रहते हैं तो आप उसके तरह से उसे फिट लगाते रहते हैं अब यह देख या जहां पर बॉल्स के लिए स्पेस दिया आपने बॉल्स को वही प्लेस करना है एंड जब एक दो बार डिस्पोस्टर आप यूज करेंगे तो आपको आइडिया भी हो जाएगा कि कैसे आपने डिस्पोस्टर के उटेंसिल को इसके बास्केट के ऊपर लोड करने है इसमें इसमें यह भी फोल्ड हो जाता है जैसे आपको छोटे काटोरी है और रख सकते हैं यह आपकों सॉसर है चोटी प्लेट्स होती है हमारे पास व्यूंसे हमने यह दिखाएं इस साइड यह बिक्गा जाएंगी अ पर जञाब जाद हो सकते हैं इसमें गयाट देगे लगा रह हैं और यह हमार पर छोटे काटोरी हैं इस साइड से लगा सकते हैं यह साइड में लेज जाएंगी तो मेरा एक कुश्चन है जब कंपनी का परसन इसको स्टॉल करने के लिए घर पे आता है और कस्टमर पूछता है कि डिस्वासर के अंदर डिसिस को हमें कैसे लोड करना है त किस तरह से में वरतन सांटोस में लोड कर सकते हैं और कैसे हम उसरे वाच करेंगे आपको सारी चीज बताएंगे वन पाई वन लगाएक दिखा सकते हैं अगर आपके पास अलुक्ल कंपनी का अग्ज cadeutậति आपको सारे ट्रेंश बश्चय पर अपन बास्केट में लोड कर क यहां अगर हमारी प्लेट से लगा दी हमने तो ग्लास को इधर लगा सकते हैं नहीं तो अगर में पर स्पेस है तो हम इसमें भी लगा सकते हैं तो मतलब जहां पर हमें स्पेस मिल जाता है हम इजी लिवन बरतनों को वहां पर रख सकते हैं हाँ इसमें आपने जब लोड कर दिया है तो जैसे हम उसे इंसर्ट कर रहे थे तो इसे भी एक बार जैसे हमें गुमा के देखना है कि कोई भी उटेंसिस नीचे की तरफ नहीं आ रहा है कि नीचे की तरफ आएगा तो यह जो आम सोगई यह अटगेगा मतलब किसी उटेंसिस की जो टेल है वो इसके स्प्रेय आम को तचनी करने चीए ताकि इसके मुम्मेंट में कोई दिक्कत ना रहे बिल्कुँ अब इसे हम बंद करते हैं तो जैसे कि हमने इस अपर वाले बास्केट में सारे उटेंसिस को लोड कर दी है मेरा क्वश्चन है जो इस लिए वह यहां करते है तो टोटे नहीं इसलिए हम उसको इसमें पर लगाते लेकिन जो वायन ग्लासेद उती है उनकी जो टेल होती है वो काफी लंबी होती है इसमें आप देखेए इसको मैं यहां से प्रेस करूंगा यह नीचे होगा तो इसमें तीन हमआर पास स्टैक होते यह सबसे नीचे है हमारा अगर अब देखेंगे तो यहां पे बहुत एस पेस है हम इसे बंकर रहे है यह तो यह देख रहे हैं अब यह हमारा इस पेस आपको यह भी देखना होगा जब आप नीचे तो नहीं टकरा रहा है अब अगर लग रहा है आपको को नीचे लग रहा है तो इसको एक स्टेप और ऊपर उठाएं यहां से पकड़ेंगे फरस्ट अब आप देखते हैं इसमें औ चेक करना है कि वह आपस में टकरा तो नहीं रहें तो अब आप यूज करते हैं तो देखिए अगर यह स्पेस नीचे आजएगा तो हो सकता है यह आपका इसमें टकरा है तो इसलिए आपको चेक करना है कि अगर हमने सबसे नीचे करा है तो आपकी प्लेट्स पर नहीं लग तो इसके थुरू हम लोग इस ट्रे का हाइट हम एग्जेस कर सकते हैं थ्री स्टेप तर यह हम करके दिखाया है यह सबसे बॉटम वाला इसका हाइट हो गया जैन यह इसका मिडिल वाला हाइट हो गया जैन यह सबसे टॉप वाला है इस तरीके से हम लोग इसकी हाइट को इस तरह से नहीं चोड़ना है क्योंकि जब प्रेशर लगेगा तो ऐसे उड़ जएगा तो आपको कोशिश करना है उन्हें ऐसे रखने के लिए जो आपके बड़े कर्ची वगेरा होते हैं वह आपको ऐसे रख सकते हैं जिसे लंबे स्टाइब से उनको रख सकते हैं बागी जैसे स्पून है आपकी नाइफ है उनको ऐना ऐसे ही लगाना है मतलब जो एक कट्स बनें उन कर्स के अंदर ही हमें इस तरह से फसा के इनको रखना है मतलब ऐसे फ्रीली इनको नहीं चोड़ना है तो जब प्रेशर लगेगा तो हो सकता है वह आपके नीचे निकल जाएं इस प्रेशर नहीं तो क्लीनिंग प्रॉपर नहीं उपाएगा तो इसका ट्रेगो हम लोग बन करते हैं एक और क्वेशन जो कस्टमर हमेशा पूछता है कि हम लोग दिश्वाशर तो पर्चेस कर रहे हैं बट हमने सुनाए कि हमें इसके अंदर जो यूटेंसिल्स हैं जो मतलब धोके रखने हैं मतलब रिंस करके हमनने इसमें उटेंसिल्स का क्राना है क्या ऐसा सभी है ऐसके नहीं है तो आप इसे नहीं है क्योंकि आप ऑफन दिशुश्वाशर शादा तो अप चिंट मैंने मागें अन्या हैं हैं तो कभी भी आगर आम कोई लाएं तो नगा र इसमें क्या होता है आगर माल लीजे आपके फूद्स जादा है जैसे चावल हैं मतर है जो भी आपने यूज करा है वो क्या होगा है पानी के साथ फिल्टर से निकल कर वो पानी डिश्वर्शन में राउं और बार वर घूमता है तो जितना आपका फूड होगा वो तनी से रिमूब करना है एंड कोसिस कीजिए कि जो बिग फूड पार्टिकल है वो आपके उटेंसिस के ऊपर ना रहें एंड डिश्वासर के अंदर ये चाड़ भी आता है ये चाड़ क्या चीज का है यह दिखाता है जो हमें से डिश्वाशर यूज करते हैं तो उसके लिए इसमें यही बोल रहा है कि हमें कोई ज़रुवत नहीं है उसको रिंस करने की सिर्फ हमें उसमें फूड पार्टिकल जो है वो अटा है अगर फिर भी एगर कस्टमर के डिसिस के अंदर बिट फूड पार्टिकल थोड़े बहुत रहे गए तो क्या वो डेन उसके पाइट मे इसमें पानी इधर से जाता है और इस फिल्टर से निकलता रहता है तो जब भी हम देखेंगे तो वो हमारे इसमें बिल जाएंगे तो यह आपको क्लीन करना है वह आप चैक करेंगे तो ज़्यादा कुछ आपको मिलेगा नहीं लेकिन एक ब्रश लेना है नॉर्मल फूड ख страх पर होता है उसे हम clean कर सकते हैं इसकी to clean करना नोमल water से clean कर सकते हैं soap यूज करना चाहें वह भी आप use कर सकते हि?! इस निली और वापस लगा सकते हैं यह arrow भार की तरफ रहता है कि यह arrow match हो जाएगा यह लॉक S t तो क्या इस filter का भी को लाइफ होता है कि मतलबु इस फ्लिटर को हमें कितने टाइम बार चेंज करना यह यह चलता रहता डिक विख बाoquई, onu Last ग्लास या एक कपके करीब इना पानी इसमें हमेशा रहता है ताकि इसमें मौश्चर बना रहे है यह कभी भी ब्लॉक नहीं होगा अगर इसमें पानी नहीं रहेगा तो यह सूख जाएगा तब हो सकता है अपको इसको क्लीन की ज़रूत पढ़े अगर आप इसको रेगुलर क पना अयह करते है तो यह जम सकता है जबने के बाद अगर अगर यह क्लीन नहीं होता है फे आपको भी खराब太 virtue मतलब अगर कॉस्टमर इसका फृक्ंटली ख्लीनिंग करता है तो इसका जो लाइफ है वो हमेशा रहेगा जने इसका डेसौसर का लाइफ रह है बिलकूल भी यह खराब नहीं होता है एक और common question customer का रहता है कि हम लोग disposter तो use कर रहे हैं बट कुछ हमारे बरतन ऐसे हैं जो proper dry नहीं हो रहे हैं मतलब drying के results हमें उन बरतनों के उपर ज्यादा better देखने को नहीं मिल रहे हैं तो इसका क्या reason है कि ऐसा क्यों होता है कि customer disposter use कर रहा है बट कुछ बरतन अच्छे से dry हो रहे हैं and कुछ बरतन proper dry नहीं हो रहे हैं and mostly देखा जाता है plastic वाले utensils के अंदर तो इसका क्या reason हो सकता है देखिए इसमें reason ही हो सकता है क्योंकि dishwasher में दो तरह से dishwasher यूज हो रहा है एक होता है mechanical action एक होता है chemical action अगर mechanical action यानि आपकी cycle complete हो रही है washing complete हो रही है उसमें यह problem आ सकती है या आप programming जो है वो सही चूज नहीं कर रहे है जैसे हो सकता है आपका बरतन जादा गंदे थे और आपने program लगाया छोटा तो उसमें drying का process कम है तो हो सकता है कि उसमें यह problem लगे तो मतलब जो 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 ड्राइंग वाला इस्यू है उसके लिए एक तो water hardness भी responsible हो सही है हम लोग जो detagent यूज कर रहे हैं वो सही यूज नहीं कर रहे है और जो program भी हम लोग इसमें रन कर रहे है वो उन बरतनों के साब से हम लोग सही program यूज नहीं कर रहे है तो अब यह एक एक करके जानते है अपने इस वीडियो में basically हमें dishwasher के लिए हम इसमें तीन चीज़ें यूज करते हैं जैसे first होता है salt और एक होता है rinsed एंग्झ एक होता है detergent तो यह है detergent यह है apka salt यह आपका rinsed यह किन चीजों के लिए काम करता है क्या करता है यह जो detergent है यह आपको cleaning के लिए काम करेगा आपकी water hardness होती है, तो हाड़नेस गुळसें वाजेशर के उस चीज को salt यूज करते हैं, उसके लिए, rinse Irene set होता है अपकी utensils के लिए होता है तो जो shining बनी रहे इसलिए हम इसको use करते हैं.. तो इसको कहां दालना है वो भी हम check लें अब तो अब ये तीनों चीजें अलग-अलग फॉर्म में भी आती है बट मैंने देखा है कि ये टेबलेट फॉर्म में भी आता है आप टेबलेट में और इसमें क्या फरक है टेबलेट भी होती है टेबलेट होती है आपका 5-1 टेबलेट होती है हमारी इसमें भी आपकी ये चीज तो मतलब लेकिन टैबलेट का फाइदा तभी है अगर हम फूरा फुल लोड चला रहे हैं क्योंकि वह टैबलेट तो एक बारी में सारी कल्जी मुझाई है क्या होता है अगर हमारे यूटेंसिल्स फुल है या हाफ है हमें टैबलेट एक पूरी डालनी पड़ेगी अगर आप तीनों चीजे अलग यूज कर रहे हैं तो सॉल्ट और इंसेट आप एक बार में फिल कर देते हैं डिटर्जन आप एवरी टाइम रिक्वार्मेंट के हिसाफ से डालते हैं जैसे क्या होता है अगर आपके जादा और पूंटिटी भड़ानी पड़ती है अगर कम गंदे तो हम इसका कम कर सकते हैं उसको तो लेगेज़ तो का तैबलेट में क्या है आपके परतहन कम गंदे हो या जाद έχए हो या कम हो आप देगी तो तो अब ये दिश वाशीं का सॉल्ट होता है हम छोग से कहां पर वीड लिष्वाशर का salt होता है हमारा वहम इस पोशियन में डालते हैं यहां पर इसका एक चैंबर है salt chamber इसमें लिखाभ यह salt इसको खोलेंगे और इसके अंदर हम इसमें salt को फिल कर देंगे पुरा तो इसमें कितना salt जाता है एक बार में इसमें 2 1 1 2 kg आ जाता है तो जब भी आपको इंडिकेशन दिखता है तो इसमें इसमें salt फिल करना है तो जनरल ये salt कितने दिन तक चलता है तो डिपेंड करता है आपके hardness कितनी है अगर मालीजे water hardness जादा है तो उसके एक setting होती है तो उस हिसाब से salt अपने आप machine यूज़ करती है hardness जादा है तो salt थोड़ा जादा लगेगा और नॉर्मल hardness है तो अगर आप daily एक wash चलाएंगे तो एक महीनी से जादा चल जाता है इसमें यह जिसे ऐसे हम बंद कर देते हैं इसके बाद हम देखतेंगे आपको detergent और rinse aid जो डालने है यह देखिए detergent chamber है and then rinse aid वाला chamber है तो कभी भी होगा rinse aid हम इसमें fill कर देंगे यहाँ पर maximum लिखा है तो यहाँ पर हम इसको fill करेंगे detergent जो है यह देखिए इसमें two level दी है 15 and 25 तो इसमें जैसे अगर आपके ज़्यादा बढ़ता है या कम गंदे या इसमें बढ़ता है तो उस हिसाब से आप उसको कम ज़्यादा कर सकते है दालने के बाद आप इसको close कर देंगे यह तो आपका हमेशे बंदी रहेगा तो मशीन जब उसको चाहिए होगा और उसको चाहिए और उसको चाहिए तो चलिए अब इस दिस्वासर को हम लोग on करके इसके सारे प्रोगाम को हम लोग चेक आउट कर लेते हैं अब जैसे इस अब से पहले ना आपके आती है प्रोग्राम है ओटो ओटो फॉट्फाइफ दो शिक्सटीफाइफ यह तक्रेचर है प्रोग्राम है ऑटो ऑटो मेंज क्या है इसमें हम siiskis लोड हम यूज कर सकते हैं जैसे आप यूटेंसिल जो रखेंगे इस वाली प्रोग्राम में हम र पर रहेगा मशीन अपने आप डिसाइड करेगी कि उसके अंदर कितनी सॉइलिंग है कितनी आपकी चिकनाई है उस हिसाफ से टेंपरेचर को वेरियेशन पर रखनी है सेकंड और अप्षण आता है हमारा फर्स यहां पर अपर अप्षण आपको अपने अपको बता है कि मिक्स लोड हम इसमें यूज कर सकते हैं जैसे यह प्रग्रामिंग है इसमें टाइमिंग आदी है दो गंटे 20 मिनट अगर आपको लग रहा है कि मेरेको इतना जादा टाइम यूज नहीं करना है या मेरेको जल्दी है या पाटी है आपके घर में तो आप इसमें एक option है speed perfect यह जैसे आप press करेंगे इसके साथ में तो एक घंटा 20 मिनट हो जाएगी तो इस परग्राम में हम जो working है वह same रहेगी बस जो इसकी water consumption है और आपकी electricity है वह थोड़ी सी जाद चिक हैं तो नेक्स प्रोगाम हमें मिलता है इसमें इकोegos सब्सक्सटरच उप्शramer सतना के सब्सक्राइब तो यामाइक लोक्टिस्ट वेयर है। यह स्थेज़ बहुतर उनने लाक्टिस, जुतवن मेखनें के समय धिलाँ, और भूबाटिक के वर्तक। प्लास्टिक भी आपको वह यूस करनी है जो आपकी माइक्रोवेव सेव रहती है क्योंकि इसमें क्या है पानी गरम होता है हो सकता है उसका शीप खड़ा होजे तो यह प्रोब्रम्स आती है यह तो आपको रागाते है तो चीन निलुक क अब का अब कापते हैं तो यह उसमें तपरापoser Synumegra ब요 तो उसमें आपका water saving होगी, electricity save रहेगी, जो हमारे तीन spray arms हैं, वो एक एक करके wash करेंगे, तो उसमें आपकी electricity कम consume होती है, तो इसलिए हम eco use कते हैं, अगर आपके वास time है, तो एक best program है आपके saving के लिए, इसके बाद एक mode आता है हमारा intensive कडाई, ये program बना है हमारे बड़े बरत नहीं है, जैसे steel का पूरा एक load है आपका, तो वो आप इसमें load कर सकते हैं, जैसे कडाई, cooker, steel के बरतन, इसमें हम क्रॉकरी और आपके glass जो है, वो अवोई करेंगे, क्योंकि इसका temperature हाई ही रहता है, हो सकते है आपके glass या क्रॉकरी आपके कडाब है, तो मतलब intensive कडाई वा तो आप रख सकते हैं, तो glass हैं, वो रख सकते हैं, यह सारी चीज़े आप उसमें use कर सकते हैं, लेकिन उसमें glass नहीं रखेंगे, काच के बरतन, इसके बाद एक program आता है normal, यह 65 degree है, इसमें time है 2 गंटे 20 मिनट, speed अगर हम लगाते हैं, तो यह 1 गंटा 30 मिनट कर जोता है, य जैसे का है, आप मालिजे कहीं हो, time से बाहर थे, तो आपके only जो बरतन थे, वो भार रखे वे थे, उन्हों सिर्फ पानी से rinse करना है, वो कर सकते हैं, या कुछ customer क्या करते हैं, जैसे working होते हैं, वो सुबा के बरतन रिश वाशर में छोड़ देते हैं, और शाम में आकर उसे rinse चलाना पड़ता है, then आप अपना program जो use करते हैं, वो use करना है, तो इस तरह से हम इसे rinse को use कर सकते हैं, जैसे आपके घर में party है, आप dinner set निकालते हैं, तो एक बंदा चाहिए होता है आपको से सारे बरतनों को rinse करने के लिए, वो काम आपका dishwasher कर सकता है, इसके बाद आता है एक favorite option है, इसमें 44 minute का सबसे short cycle है, इसमें आप जैसे breakfast और lunch के बरतन होते हैं, जाधा गंदे नहीं होते हैं, तो आप इसमें चला सकते हैं, या आप रात के भी ऐसा नहीं है कि इसमें स्रिक वो ही चलेंगे, आप लगा सकते हैं, लेकिन इसमें जो आपको 100% ड्राइंगे, व कि यह जो program है, 123 and 4, इसमें 100% ड्राइंगे, start in hours में हम machine को delay कर सकते हैं, मतलब आप चाहते हैं कि machine को 4 गंटे बाद running में लाना है, तो आप इसमें अपना program लगा के इसमें जितना आप delay करना चाते हैं, पांच गंटे बाद इसमें चलाना चाते हैं, तो पांच गंटे बाद इसमें अपने अपने प्रोगाम को इस मोड के अंदर शेडूल कर सकते हैं, जैसा रात में आपने डिश्वाशर को लोड कर तक दिया और आपने सुबह नौ गंटे बाद या आठ गंटे बाद का program सेट कर दिया, तो जब आपको ब्रेक्पस करने के लिए उटेंसिल होंगे तो आपको प्रोपर वोश एंड ड्राइ मिलेगी, बिल्कुल, इसके बाद एक remote start function है, यह हमारा home connect feature है, तो इसमें हम अपने dishwasher को फोन से connect कर सकते हैं, और हम कहीं पर भी बैठ के इसको working पे ला सकते हैं, इसमें जब आप इसे connect करते हैं, तो इसमें कुछ customize आप जैसे यह एक इस favorite option था, जिसमें इसे 44 आ रहा है, तो इसमें कुछ extra program भी मिलेंगे आपको, तो वो चीज़ आप इसमें add कर सकते हैं, इस program के बदले आप कोई और सा program लाना चाहते हैं, तो आप अपने favorite बना सकते हैं, तो मतलब कोई एक नया program company ने नया release किया है, तो उसको download करके हम इसके फेवरेट वाले option में लाकर हम उसे store कर सकते हैं, बिलकुल, जैसे कि अगर मालीजे, in case अभी नए model आएंगे, या आने वाले time में भी आएंगे, तो जो उसमें programming आएगी नया program आएगा, तो आप उसे download करके, इसमें भी हम use कर सकते हैं, यह extra dry के जो feature है, यह हम तब use करते हैं जैसे हमने plastic के बरतन रखे थे, last time हमारी वो dry नहीं नहीं है, तो आप उसमें extra dry का option add कर सकते हैं, जो dry की efficiency होगी वो उसे थोड़ी extra burden, next program में हमारा intensive zone, इस program में हम क्या कर सकते हैं, जैसे यह auto mode है, इसमें हम add कर सकते हैं, कोई भी program में, eco में भी हम इसको add कर सकते हैं, इसका purpose क क्या है जिसे आपके जो cooker कडाई है, आपके वो जादा गंदी है, तो आप इसे lower basket में रखेंगे, तो इसका जो pressure होगा वो थोड़ा तेज हो जाएगा, तो उससे अच्छे से वो clean हो जाएगे, तो इसलिए हम intensive zone use करते हैं, इसके बाद एक आता है half load, half load में जिसे आपने half load लगाया, आपको लग रहा है कि बतन बहुत कम है, नीचे की basket में ही है, उपर एक दो है, तो machine क्या करेंगे, नीचे जादा focus करेगी, उपर कम करेगी, तो क्या होगा, आपके नीचे रहेंगे, बतन वो easily अराम से अच्छे wash हो जाएगे, और machine को पताए कि आपके कम बतन है, तो वो इतनी जादा consumption भी नहीं करेगी, इसके बाद आता है कि speed perfect, speed perfect में आपकी timing कम हो जाएगी, जो program आपका 3-50 मिनिट था, उसको हम speed perfect से 2-12 मिनिट में कर सकते हैं, यह आपको तब करना है, जब आप जल्दी में है, या आपको जल्दी बतन wash करने है, या पार्टी है आप अगर आपका time है, तो आप normal program यूज कीजिए, तो उसमें आप energy consumption कम कर पाएगे, and then सबसे last में हमें उसे start करेंगे, जैसे हम इसे start करेंगे, यह हमारा light stable हो जाएगी, it means यह on हो, अब जैसे यह dispenser के display के ओपर यह दो sign आ रहे हैं continuous, तो यह इनका क्या purpose है, इनका क्या मतलब है जैसे जब मैंने शुरू में बतायता है, आप detergent कहां load कर रहे थे, detergent जैसी अप load करके, उसमें एक मैंने आपको बतायता है, salt है, एक rinse aid है, तो यह दोनों उसके ही sign है, जैसी आप इनको fill कर देंगे, तो यह indication बंद हो जाएगे, जैसी ही वह आपका empty होते है, खतम हो जाते ह है, ऐसे ही salt का भी है, salt आपका, जैसे आप इसको fill कर देंगे, तो sign आपका चला जाएगा, तो friends, boss के इस disperser के regarding, अगर कोई question अगर आपके मन में होगा, तो इस वीडियो के comment box में आप comment करके, आप मेरे से post सकते हैं, मैं process करूँगा आपके उस question का जल्दी जल्दी answer करने का, तो मिलते हैं अपने next video में, तब तक के लिए good luck.